हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के टिप्स में मैं आपको चेहरे के रंग को बहुत ही ज़्यादा गोरा और ग्लोइंग बनाने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपके चेहरे की रंगत में बहुत ही ज़्यादा निखार आएगा और आपका चेहरा ग्लो करने लगेगा। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन यानी घंटी को ज़रूर क्लिक करें। मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये नुस्खा चेहरे के रंगत को काफ़ी निखारता है और चेहरे में बहुत ही अच्छा सा ग्लो लाता है। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा मिल्क पाउडर। ये दस रुपए का है, ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से उपलब्ध है। आप चाहे तो कोई भी मिल्क पाउडर आप ले सकते हैं। इसके बाद आपको इसमें चाहिए होगा, आपको इसमें मिल्क पाउडर लेना है एक चम्मच। मिल्क पाउडर हमारी त्वचा की रंगत को बहुत ही अच्छे से निखारता है। साथ ही हमारी त्वचा में जमे गंदगी मैल को भी बहुत ही अच्छे से साफ़ करता है और चेहरे को चमकदार और ग्लोइंग बनाता है। मिल्क पाउडर के रेगुलर इस्तेमाल से आपकी त्वचा में बहुत ही ज़्यादा ग्लो आएगा और आपकी त्वचा की रंगत में बहुत ही ज़्यादा निखार आएगा। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है थोड़ी सी मात्रा में हल्दी। हल्दी भी हमारी त्वचा को निखारता है, साथ ही यह हमारी त्वचा से दाग धब्बों को दूर करता है। अगर आप हल्दी इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो तो इसकी जगह पे आप नींबू का रस यानी कि लेमन जूस आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है शहद। शहद हमारी त्वचा को मॉइस्चराइज करता है और यह हमारी त्वचा को ग्लोइंग बनाता है। शहद आपको इसमें इतनी मात्रा में मिक्स करनी है जिसे ये पेस्ट बन सके। इस तरह से। अब ये पेस्ट आपका तैयार हो गया। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है त्वचा के रंगत को सुधारने में, त्वचा के रंगत को निखारने में। इसके अलावा इसके इस्तेमाल से अगर आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं या किसी भी तरह के निशान है, चाहे वो पिंपल के हो, एक्ने के हो या किसी भी तरह के दाग धब्बे हैं, वो इससे बहुत ही जल्दी दूर हो जाते हैं। अब इसको आपको अपने चेहरे पर लगाना है। इस तरह से आपको अपने पूरे चेहरे पर इसे अच्छी तरह से लगाना है।
उसके बाद आपको इसे सूखने के लिए छोड़ देना है। जब ये पूरी तरह से ड्राई हो जाए तो आपको इसे नॉर्मल पानी से धो लेना है। आप चाहे तो हल्के गुनगुने पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है त्वचा की रंगत को सुधारने में, निखारने में। साथ ही इसके इस्तेमाल से चेहरे के दाग धब्बे या किसी भी तरह के निशान हो चेहरे पे, वो बहुत ही जल्दी दूर हो जाते हैं और चेहरा ग्लो करने लगता है। इसे आप रोज़ाना इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।